हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का यहाँ पर झारखंड लाइव के यूट्यूब चैनल में आप सबका यहाँ पर स्वागत है। दोस्तों ये झारखण्ड GK का क्लास नंबर 83 है, क्लास नंबर तिरासी है यहाँ पर, और हम लोग यहाँ पर आज जनजाति में BINJHIYA JANJATI संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। तो अगर आप झारखंड लाइव चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स आएगा, वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही जो आप Telegram group भी हमारा ज्वाइन कर लीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। तो आप वीडियो के लिंक को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए ताकि अधिक से लोग जो है यहाँ पर जुड़, जुड़ सकें और यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्न जो है BINJHIYA JANJATI संबंधित वो यहाँ पर देख सकते हैं। तो, तो आज का यहाँ पर पहला प्रश्न है, झारखंड में BINJHIYA JANJATI किस प्रजातीय समूह के हैं? ठीक है, किस प्रजातीय समूह के हैं? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer हो जाएगा, द्रविड़ प्रजातीय समूह के हैं। कौन से प्रजातीय समूह के हैं? द्रविड़ प्रजातीय समूह के हैं। तो झारखंड में BINJHIYA JANJATI जो है वो द्रविड़ प्रजातीय समूह के हैं। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, कौन सी जनजाति स्वयं को विंध्य निवासी मानती है? कौन सी जनजाति स्वयं को विंध्य निवासी मानती है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर देख लीजिए सी इज राइट आंसर हो जाएगा। BINJHIYA JANJATI जो है यहाँ पर अपने आप को विंध्य यहाँ पर निवासी मानती है। ठीक है, क्या मानती है? अपने आप को विंध्य निवासी मानती है। तो option number C is right answer हो जाएगा, BINJHIYA JANJATI जो है यहाँ पर वो अपने आप को विंध्य निवासी मानती है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, BINJHIYA JANJATI की सामाजिक व्यवस्था है, BINJHIYA JANJATI की सामाजिक व्यवस्था कैसी है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer हो जाएगा, ए और बी दोनों ही यहाँ पर इनकी सामाजिक व्यवस्था है। तो यहाँ पर पहला जो यहाँ पर पहला है वो देख लीजिए, समगोत्रीय विवाह जो है वो निषिद्ध है। ठीक है, मतलब यहाँ पर समगोत्रीय विवाह नहीं होती है। और दूसरा जो है यहाँ पर इनमें युवा गृह का प्रचलन नहीं है। ठीक है, तो ये भी इनमें युवा गृह का जो है वो कोई भी प्रचलन नहीं है BINJHIYA JANJATI में। तो ये यहाँ पर दोनों ही जो है ये BINJHIYA JANJATI की सामाजिक व्यवस्था है। यहाँ पर जो है वो BINJHIYA JANJATI में समगोत्रीय विवाह नहीं होता है और कोई विवाह गृह का यहाँ पर प्रचलन नहीं है। तो option number C is right answer हो जाएगा, ए एवं बी दोनों। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है, BINJHIYA JANJATI जो है यहाँ पर कितने गोत्र में विभाजित है? ठीक है, BINJHIYA JANJATI कितने गोत्र में विभाजित है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer हो जाएगा। यहाँ पर सात यहाँ पर जो है वो गोत्र में विभाजित है। तो BINJHIYA JANJATI जो है वो कितने गोत्र में विभाजित है? सात गोत्र में विभाजित है बिंझिया, BINJHIYA JANJATI. तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, BINJHIYA JANJATI झारखंड में कहाँ निवास स्थान है? ठीक है, जब BINJHIYA JANJATI जो है वो झारखंड के किस क्षेत्र में किस स्थान पर यहाँ पर निवास करते हैं?
तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer हो जाएगा। यहाँ पर संथाल परगना में निवास करते हैं। कहाँ पर निवास करते हैं? संथाल परगना में निवास करते हैं। तो BINJHIYA JANJATI के लोग जो है वो झारखंड में कहाँ निवास करते हैं? संथाल परगना में निवास करते हैं। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर आपका, BINJHIYA JANJATI में प्रचलित विवाह है। BINJHIYA JANJATI में कौन सी प्रचलित विवाह है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number D is right answer हो जाएगा। ये सभी जो है यहाँ पर इनमें प्रचलित विवाह है। तो कौन कौन सी है यहाँ पर देख लीजिए, सगाई संधा, ठीक है, सगाई संधा जो है यहाँ पर विवाहित जो विवाह का प्रचलित रूप है यहाँ पर BINJHIYA JANJATI में। ढुकू विवाह, ठीक है, कौन सी? ढुकू विवाह। और तीसरा जो है वो गुलाची विवाह है, ठीक है। तो ये तीनों ही विवाह जो है यहाँ पर BINJHIYA JANJATI में प्रचलित है। तो option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। सगाई संधा, ढुकू विवाह और गुलाची विवाह BINJHIYA JANJATI में यहाँ पर प्रचलित विवाह है। Option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, BINJHIYA JANJATI में वधु मूल्य को क्या कहते हैं? BINJHIYA JANJATI में वधु मूल्य को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer हो जाएगा। यहाँ पर डाली कटारी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डाली कटारी कहा जाता है। तो वधु मूल्य को BINJHIYA JANJATI में डाली कटारी कहा जाता है। Option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, याद रखिएगा डाली कटारी। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, BINJHIYA JANJATI तलाक को क्या कहते हैं? BINJHIYA JANJATI के लोग जो होते हैं जब तलाक होती है तो उसे क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer हो जाएगा। छोड़ा छोड़ी कहते हैं। क्या कहते हैं? छोड़ा छोड़ी कहते हैं तल, तलाक को। ठीक है, तो जब शादी का बंधन जो है टूट जाता है तो उसे क्या कहा जाता है? छोड़ा छोड़ी कहा जाता है BINJHIYA JANJATI में। Option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, याद रखिएगा यहाँ पर तलाक को छोड़ा छोड़ी कहा जाता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, BINJHIYA JANJATI के आराध्य देवता को क्या कहते हैं? BINJHIYA JANJATI के आराध्य देवता जो है वो उन्हें क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर देख लीजिए और यहाँ पर बी इज राइट आंसर हो जाएगा, विंध्यवासिनी देवी कहते हैं। क्या कहते हैं? विंध्यवासिनी देवी कहा जाता है BINJHIYA JANJATI के आराध्य देवता को। आराध्य देवता को क्या कहा जाता है? BINJHIYA JANJATI में विंध्यवासिनी देवी कहा जाता है। तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, BINJHIYA JANJATI की ग्राम देवी है। BINJHIYA JANJATI में ग्राम देवी जो है वो उनको क्या कहा जाता है, कौन है इनमें से? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number D is right answer हो जाएगा, ग्राम श्री कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ग्राम श्री कहा जाता है। तो BINJHIYA जनजाति के यहाँ पर जो है वो ग्राम देवी है, वो कौन है? ग्राम श्री है। तो option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, अगला प्रश्न है यहाँ पर BINJHIYA JANJATI की यहाँ पर धार्मिक प्रधान, ठीक है, धार्मिक प्रधान को क्या कहते हैं? ठीक है, BINJHIYA JANJATI में यहाँ पर धार्मिक प्रधान को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer हो जाएगा। यहाँ पर दोनों ही कहा जाता है, ए एवं बी दोनों। तो यहाँ पर ब्राह्मण या फिर बैगा कहा जाता है। तो BINJHIYA JANJATI के यहाँ पर जो धार्मिक प्रधान होते हैं उनको क्या कहा जाता है? यहाँ पर ब्राह्मण या फिर बैगा कहा जाता है। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। BINJHIYA JANJATI के यहाँ पर धार्मिक प्रधान को ब्राह्मण या बैगा कहा जाता है। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर BINJHIYA JANJATI के पंचायत प्रधान कहलाते हैं। BINJHIYA JANJATI के यहाँ पर पंचायत के प्रधान जो होते हैं उनको क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number D is right answer हो जाएगा, बी और सी दोनों ही। तो महत्व यहाँ पर देख लीजिए मादी और या फिर गोडी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मादी या फिर गोडी कहा जाता है BINJHIYA JANJATI में यहाँ पर पंचायत प्रधान को। ठीक है, पंचायत प्रधान को क्या कहते हैं? BINJHIYA JANJATI में मादी या फिर गोडी कहते हैं। तो option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा, बी और सी दोनों ही यहाँ पर कहा जाता है पंचायत प्रधान को। तो ये थी यहाँ पर BINJHIYA JANJATI संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो जो है पसंद आई होगी। जरूर लाइक करिए और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही जो है वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए और हमारे Telegram group में भी ज्वाइन कर लीजिए।